हेलो दोस्तों, मैं Dr.koshal yadav फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम सीखने वाले हैं patterns of bone destruction. इससे पहले वाले वीडियो में हम लोग ने ये चैप्टर स्टार्ट कर दिया था, bone loss and pattern of bone destruction. जो बाकी का पार्ट था इसमें हम कंप्लीट करेंगे patterns of bone destruction. तो so pattern of bone destruction किस टाइप का होता है, तो उसमें आता है horizontal bone loss, vertical bone loss, osseous craters, bulbous bone contour, reverse architecture, ledges और furcation involvement. तो ये सारा पैटर्न है, ऐसे ऐसे बोन डिस्ट्रक्शंस होते हैं, ठीक है। ये आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। Short answer question, long answer question में भी पूछा जाता है, तो ये ध्यान से समझना है आपको। अब बात करते हैं horizontal bone loss. तो horizontal bone loss कैसे होता है, क्या है, समझते हैं इसको। ये मोस्ट कॉमन पैटर्न है, मतलब ये बहुत इंडिविजुअल्स में यूजुअली देखा गया है ये। And bone height is reduced but bone margins remain perpendicular to the surface. इसका मतलब समझ रहे हो? <coughs> देखो, अगर इस फिगर में आप देखोगे तो यहाँ पे जो बोन लॉस हुआ है, देखो बोन पहले यहाँ तक होना था, पर अब वो कहाँ तक है, वो यहाँ तक है, ठीक है। तो बोन का जो हाइट है ना वो रिड्यूस हो गया। ये रेडियोग्राफ में अगर आप देख रहे हो तो क्या हुआ, वो नीचे आ गया, ये जो बोन है वो नीचे आ गया ना, तो उसका हाइट रिड्यूस हो गया। बट इसका जो मार्जिन है वो टूथ के परपेंडिकुलर है ना, टूथ का टूथ ये है, इसके परपेंडिकुलर है, 90 डिग्री है, है ना, ऐसे ही तो है, तो ये 90 डिग्री हो गया। तो बोन मार्जिन्स जो है वो परपेंडिकुलर ही है टूथ सरफेस के, बट बोन हाइट कम हो गया है, ठीक है ना। इसमें जो interdental septa, facial, lingual cortical plates are affected, ठीक है। तो इसमें बता रहा है कि horizontal bone loss होता है तो क्या-क्या इफेक्ट होता है। एक तो इंटरडेंटल सेप्टा, फेशियल और तो सिंपल सी बात है, इसमें interdental septa, facial, lingual cortical plates affected होंगे, ठीक है। अब बात करते हैं वर्टिकल और angular defect. वर्टिकल को angular defect भी बोलते हैं। अगर आप आईयूपीओ में देखोगे तो इसमें देखो कैसे वर्टिकली बोन लॉस है, ठीक है, तो इसे angular defects भी बोलते हैं। ये occurs in an oblique direction, देखो ये ऑब्लिक डायरेक्शन में है ना, And leads to hollow out. यहाँ पे क्या हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि ये हॉलो आउट हो गया, यहाँ से पूरा बोन निकल गया, ठीक है। अब इसको क्लासिफाई किया गया है on the basis of number of walls पे, ठीक है। तो एक होता है वन वॉल डिफेक्ट, जिसे वन ऑशियस वॉल भी बोलते हैं, दूसरा होता है two wall defects, three wall defects और कंबाइंड ऑशियस डिफेक्ट। इसको वन बाय वन हम अपनी डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। देखो समझो पहले <coughs> सबसे पहले बात करते हैं वन वॉल डिफेक्ट की, ठीक है। वन वॉल डिफेक्ट का मतलब है एक वॉल डिफेक्ट होगा, ठीक है, जो कि इंटरडेंटल वॉल है। देखो मान लो ये मीजियल साइड है, ये डिस्टल साइड है, तो इसका जो मीजियल वाला वॉल है बोन का वो गायब है, वो उसमें डिफेक्ट हो गया, ठीक है। तो उसे बोलेंगे वन वॉल डिफेक्ट। मतलब वन वॉल डिफेक्ट मतलब एक वॉल नहीं है, ये समझो पहले, ठीक है। अगर हम टू वॉल डिफेक्ट की अगर बात करेंगे तो मान लो एक इंटरडेंटल, अ, एरिया हो गया या फिर एक लिंगुअल या फेशियल सरफेस हो गया, दो वॉल हो गए, तो दो वॉल नहीं है, ठीक है, तो टू वॉल डिफेक्ट बोलेंगे। अगर बोला जाए थ्री वॉल डिफेक्ट, तो एक तो इंटरडेंटल नहीं होगा और लिंगुअल और फेशियल वॉल नहीं होंगे, तो वो थ्री वॉल डिफेक्ट मतलब तीन वॉल्स नहीं है। और इसका कॉम्बिनेशन भी होता है, बट पहले तो one wall defect, two wall defect, three wall defect, फिर कंबाइंड ऑशियस डिफेक्ट आता है फोर्थ वन। जो कंबाइंड ऑशियस डिफेक्ट है उसमें क्या होता है, different defect types at cervical apical parts of the root. मतलब देखो वन वॉल गायब था, दो वॉल गायब था, तीन वॉल गायब था, इसमें कंबाइंड होगा, ठीक है, तो उसको बोलेंगे कंबाइंड ऑशियस डिफेक्ट्स, ठीक है। नाउ अब osseous craters क्या है ये समझते हैं। osseous craters मतलब होता है concavities in the crest of interdental bone. जो इंटरडेंटल बोन होता है, दो दांत के बीच में जो इंटरडेंटल बोन है उसमें कॉन्केविटीज आ जाती है, ठीक है। ये देखो समझो, जैसे ये नॉर्मल बोन कंटूर होता है, बट अगर osseous crater की बात कर, मान लो ये मीजियल साइड है, ठीक है, तो ये कैसा हो जाएगा, ऐसे कॉन्केव हो जाएगा, ठीक है ना, तो उसे ही बोलते हैं osseous craters. और bone confined within facial, facio lingual walls. देखो मान लो ये फेशियल, अ, है और ये लिंगुअल सरफेस है, तो फेशियल और लिंगुअल सरफेस में तो बोन है, कन्फाइंड है, बट जो मीजियल सरफेस है वहां पे ये कॉन्केविटीज हो गया इंटरडेंटली, ठीक है ना, उसे ही बोलते हैं osseous craters. ये क्यों होता है पता है? क्योंकि plaque accumulation and difficult to clean. क्योंकि देखो इंटरडेंटल एरिया में ज़्यादा खाना फंसता है, वहाँ पे वहाँ पे प्लाक ज़्यादा एक्यूमुलेट होता है और वहाँ डिफ़िकल्ट टू क्लीन, ब्रश भी नहीं पहुँच पाता है, इसलिए वहाँ पे बोन रिजॉर्प्शन होता है उस एरिया में। दूसरी बात है normal concavities in lower molars. Of course ये बात है लोअर मोलर मोलर्स में तो कॉन्केविटी होती ही है। और तीसरी बात vascular patterns from gingiva to crest of bone, pathway of inflammation. देखो अब बहुत सारे वेजल्स जो होते हैं वो इंटरडेंटली जाते हैं बोन की तरफ, क्रेस्ट को ब्लड सप्लाई करते हैं, बट वही तो पाथवे ऑफ इन्फ्लेमेशन हो जाता है, वहीं से तो इन्फ्लेमेशन घुस के बोन में चला जाता है और रिजॉर्प्शन कर देता है। तो यही सारे रीजंस है इसके ऑशियस क्रेटर्स बनने के। समझ में आया इतना? ओके, आगे बढ़ते हैं। <coughs> उसके बाद आता है bulbous bone contours. Bulbous bone contours मतलब ये देखो, कभी-कभी ना क्या होता है, बोन का एनलार्जमेंट हो जाता है, बोन बहुत ही बल्बस हो जाता है, एनलार्ज हो जाता है, बोनी एनलार्जमेंट बोलते हैं, या फिर एन एडेप्टेशन टू एक्सोस्टोसिस। मैंने एक वीडियो में पढ़ाया है एक्सोस्टोसिस मतलब बोन का एनलार्जमेंट हो जाना, ठीक है, नॉर्मल बोन से ज़्यादा एक्स्ट्रा बढ़ जाना। और adaptation to buttressing bone formation. Buttressing bone formation का मतलब अगर एक्सेसिव फोर्स लगता है ना बकल या फिर लिंगुअल सरफेसेस में, तो वहाँ का जो बोन होता है वो एकदम हार्ड और ज़्यादा ही बल्बस हो जाता है अपना एक्सेसिव फोर्स की वजह से, उसे बोलते हैं adaptation of buttressing of bone formation. और ये सबसे ज़्यादा मैक्सिला में देखा गया है एज़ कंपेयर टू मैंडिबल। आप देख रहे हो बकल सरफेस पे ज़्यादा देखा गया है, ये बकल एरिया है, तो यहाँ पे बल्बस बोन कंटूर देख रहे होगे, उसे ही बोलते हैं बल्बस बोन कंटूर्स, ठीक है। ये देखो इस साइड देखो, एक्सेसिव फोर्स लगने की वजह से बोन का देखो कैसे ये बल्बस हो रहा है, देखा, यही चीज़ें हैं। अब आता है रिवर्स आर्किटेक्चर। अब रिवर्स्ड आर्किटेक्चर क्या चीज़ है पहले समझो इसको। Produced by loss of interdental bone. ये कैसे बनता है? जब इंटरडेंटल बोन लॉस हो जाए तब बनता है, या फिर फेशियल या फिर lingual plates without concomitant loss of radicular bone. Radicular bone को कुछ भी नहीं होगा, बस इंटरडेंटल बोन लॉस होने की वजह से या फेशियल या फिर लिंगुअल प्लेट्स के लॉस होने की वजह से होता है ऐसा। और ये मैक्सिला में कॉमनली अफेक्टेड होता है। मैं अभी अभी समझाता हूँ क्या होता है। देखो हमारा नॉर्मली कैसा होता है बोन, ये फर्स्ट फिगर में देखो पॉजिटिव आर्किटेक्चर ऐसा रहता है, ठीक है, इंटरडेंटल की तरफ ऊपर रहता है, मतलब देखो ये फेशियल हो गया और इंटरडेंटल की तरफ ये इंटरडेंटल एरिया हो गया, इंटरडेंटल एरिया की तरफ ज़्यादा रहता है ऊपर की तरफ और फेशियल में कम रहता है। बट अगर ये ही यहाँ पे इंटरडेंटल लॉस हो जाए तो कैसा बन जाता है ये नेगेटिव आर्किटेक्चर, उसे ही बोलते हैं रिवर्स आर्किटेक्चर। मतलब जो ऊपर होना चाहिए था वो नीचे आ गया, जो नीचे होना चाहिए था वो ऊपर आ गया, समझ रहे हो, उल्टा हो गया। देखो ना इंटरडेंटल नीचे आ गया, ये बकल ऊपर रह गया, तो ये अब ऐसा बन गया, रिवर्स बन गया, जबकि होना चाहिए था ऐसे।
ठीक है, तो रिवर्स आर्किटेक्चर बोलते हैं इसे। <clears throat> अब लेजेस क्या होता है, लेजेस समझो, प्लेट्यू लाइक बोनी मार्जिन्स हो जाता है। जब हम लोग फ्लैप्स को हटाएंगे तब हमें देखो प्लेट्यू लाइक बोनी मार्जिन्स दिखेगा, ऊबड़ खाबड़ दिखेंगे ऐसे। क्यों ऐसा होता है पता है? Caused by resorption of thickened bone plates. जो थिकन्ड बोन प्लेट्स होते हैं उसका रिजॉर्प्शन हो जाता है, जिसकी वजह से आपका लेज फॉर्मेशन हो जाता है। और वो क्या कभी कभी पेशेंट को प्रॉब्लम क्रिएट करता है, ऊंचा ऊंचा लगता है, इसलिए हम लोग क्या करते हैं उसको घिस देते हैं बर्ड से या फिर रिकंटूरिंग कर देते हैं, तो उसकी वजह से वो लेजेस ठीक हो जाते हैं, ठीक है ना। अब furcation involvement, furcation involvement मतलब देखो जैसे अगर मोलर्स है, जैसे ये तुम्हारा दांत हो गया, ये रूट्स हो गए, ये जो ये जो फर्केशन, इस एरिया को बोलते हैं फर्केशन एरिया। ये वाला जो एरिया है वो फर्केशन, दो रूट के बीच में जो एरिया है वो फर्केशन एरिया, ठीक है ना। अब यहाँ क्या होता है, इन्वॉल्वमेंट ऑफ बाइफर्केशन या फिर trifurcation of multi rooted teeth by periodontal diseases की वजह से होता है ये। और सबसे ज़्यादा कॉमन साइट ये कहाँ पाया जाता है पता है? Most common in mandibular molars. Mandibular molars को ज़्यादा टारगेट करता है और least common in maxillary premolars. मतलब मैक्सिला में तो कम ही होता है, मैंडिबुलर मोलर्स में ज़्यादा होता है, ठीक है ना। ये देखो अगर ये प्रोब डालते हैं तो यहाँ का जो बोन है वो लॉस हो चुका है, अब यहाँ का जो बोन लॉस हो चुका है तो ये प्रोब आसानी से घुसेगा अंदर, ठीक है ना। तो ये furcation involvement होता है। अब ग्लिकमन ने क्लासीफाई किया है 1953 में grade one, grade two, grade three, grade four classify किया गया फर्केशन का। जो ग्रेड वन होता है उसे इंसिपिएंट फर्केशन बोलते हैं, ग्रेड टू को कॉल डी सेक बोलते हैं, ग्रेड थ्री को कम्युनिकेटिंग और थ्रू एंड थ्रू फर्केशन बोलते हैं, और ग्रेड फोर जो हमारा होता है वो <coughs> पूरा ही उसमें सारे बोन्स जो होते हैं पूरे ही रिजॉल्व हो जाते हैं, एकदम नीचे तक आ जाता है। मैं आपको दिखाता हूँ फिगर में, तब समझ में आएगा। देखो सबसे पहला वाला जो है उसे बोलते हैं इंसिपिएंट, ठीक है ना, इंसिपिएंट फर्केशन। इसमें आपको पता ही नहीं लगेगा, बस थोड़ा बहुत रहेगा, जिंजाइवा इन्फ्लेम्ड रहेगा हल्का सा, और इसमें कोई बोन लॉस नहीं होगा, थोड़ा सा बस अपना प्रोब जाएगा अंदर, ठीक है। उसके बाद कॉल डी सेक में क्या होता है, हाफ ऑफ the probe जो है ना वो चला जाता है, टूथ के हाफ ऑफ the probe चला जाता है, और इसमें बोन लॉस होता है, <clears throat> ठीक है, इसलिए हाफ ऑफ the probe चला जाता है। उसके बाद communicating through and through furcation, इसका मतलब पूरा प्रोब are पार चला जाएगा। मतलब देखो यहाँ पे देखो इतना बड़ा होल हो गया है फर्केशन में, तो प्रोब तो आराम से चला जाएगा, तो ये थ्रू एंड थ्रू है, ठीक है। और जो फोर्थ है ग्रेड फोर्थ, उसमें तो क्या होता है, इन्फ्लामेशन भी खतरनाक वाला होगा और बोन इतना लॉस हो चुका होगा कि दांत एकदम मूव करने लग जाएगा। इसका ट्रीटमेंट भी नहीं है, अगर ग्रेड फोर पे आ गया तो उसका कोई ट्रीटमेंट नहीं है, सीधा दांत को निकाल दो, ठीक है। <coughs> ये रहता है।
तो I hope आप समझ गए होंगे पैटर्न ऑफ बोन लॉस कैसे कैसे हो रहा है। अगर कुछ डाउट है इसमें तो मुझे पूछो, मैं उस अकॉर्डिंग आपको समझाने की कोशिश करूंगा। वेरी इजी टॉपिक, ये पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है, अच्छे से पढ़ो, ठीक है। Thank you so much.